और चले सीधे रुकरते राश्टे अधिवेशन में प्रधान मत्री बोर्ड हैं कम पढ़ रही हैं मेरी सबसे प्रांतना हैं बले नीचे बैठना पड़े लेकिन अगर आप बैठें को तो अच्छा होगा इधर इधर से मेरे साथ्यों से आग रहे हैं कि आप यहां सुनाई देता है मेरी बात सुनाई देती हैं ज़र आप प्रबंदग उस तरफ देखे भए जगा नहीं है तो किर्पा करके आप कहीं पर भी नीचे बैठ जाएए भारत माता की भारत माता की राष्ट्री अदिवेशन में यहां उपस्तित और देश की कोने कोने से जुड़े प्रतेग भाजपा कारकरता का मैं अभिनंदन करता हूँ भाजपा का कारकरता साल के हर दिन 2400 घंटे देश की सेवा के लिए कुछ न कुछ करता ही रहता है लेकिन अब अगले सो दिन नई उर्जा नया उमंग नया उत्सा नया विश्वास नए जोश के साथ काम करने का है आज अठारा फरवरी है और इस कालकर्ण में जो युवा अठारा वर्ष के पड़ाव पर पहुँचे है वो देश की अठारवी लोगसभा का चुनाव करने वाले है अगले सो दिन हम सब को जुट जाना है हर नए बोटर तक महुचना है हर लाभारती तक महुचना है हर वर्ग, हर समाज, हर पंद्र, परंपरा सब लोगे के पास पहुचना है हमें सब का विश्वास हासिल करना है और जब सब का प्रयास होगा तो देश की सेवा के लिए सबसे जादा सीटे भी बीजेपी को ही मिलेगी और आज मैं कल मुझे पदादिकारियों के साथ बैठने का आफसर मिला मैं नग्डाजी को और उनकी पूरी टीम को और आप सब को बदाई देता हूँ जब मैं पदादिकारियों की बैठट में साल भर के काम का रिपोर्टिंग सुन रहा था मैं सचमुच में इतना प्रभावित हुआ कि भाजपा के कार करता हाँ सब्ता में रहने के बावजुद भी समाट के लिए इतना करते हैं दिन रात दोड़ते हैं संकटों के बीज भी करते हैं और सिर्व अब सिर्फ भारत मा की जाय के लिए करते हैं ये दो दिन भी जो चर्चा हुआ अविचार भी मर्ष हुआ है देश के उजवल भविश को लिए हमारे संकटों को दड़ करने वाली हर बाते हुई है मैं भग्व आयोजन के लिए प्रेरक विश्वों के लिए आप सबको भी देश पर के कार करता हूँ को भी नड़ाजी के माध्यम से सबका अभिनंदन करता हूँ कि साथियों कि आज मैं समस्त्र देश वास्चों की तरप से कि संत शिरोमणी आचार्य स्री 108 पुझ्य विद्यासागर्जे महाराज को स्रद्धा पुर्वक आदर पुर्वक नमन करते हुए स्रद्धा अंजली देता हूँ उनके समयलेखन समाधिस्त होने की सूचना मिलने के बाद उनके अन्युवाई शोक में हैं हम सभी शोक में हैं और मेरे लिए तो यह एक व्यक्तिकत छती जैसा है वर्षों अब तक मुझे व्यक्तिकत रुप से अनेक बार उनसे मिलने का उनके दर्शन करने का, उनके मारदर्शन प्राप्ता करने का आउसर मिला है कुछी महेरे पहले ऐसा ही मन कर गया था मेरे प्रवास कारकम को बदल करके बहुत सुबह सुबह में उनके पास पहुँच गया था तब पता नहीं था कि मैं दुबहरा दर्शन नहीं कर पहुँगा यह मेरा सुबहागे रहा है कि पिछले पचास से भी ज्यादा वर्षों से मुझे देश के घणमान्या अध्यात्मिक मुर्तियों के निकट रहने का उनके आश्रिवात पारने का अउसर रहा है और इसलिए मैं उस अध्यात्मिक जगत की उस शक्ति को भलीबाती जानता हूं समझता हूं अनुभव करता हूं आपको सुरकर के अश्र होगा कि वे तो दिगंबर परंपरा से थे उनका जीवन कैसा होता है हम जानते हैं लेकिन शायद ही कोई ऐसी महत्वपुन घटना ऐसी नहीं होगी या मेरी तरब से कुछ महत्वपुन किसी काम में मेरा संबन्द आया हो 24 गंटे के भीतर भीतर उसका एनालिसिस करके मुझे उनका संदेश आता था इने कितने जागरुक थे और अपनी विराठ अध्यत्मिक आत्रा है और उसके बाद भी भो हम सब को हमेशा प्रेणा देते रहे हैं जीवन भर उतनी संब्यता के साथ उनका लोगों को मिलना उन्होंने हमारी युवाओं को परंपराओं से जोड़ा गरीबों तक सिक्षा और स्वास्त की सुविधाय पहुचाई उनका पूरा जीवन उस व्यक्द के लिए प्रेणा जसा है जिसने गरीबों और वन्चितों के लिए काम करने का संकल्प लिया है आज जब भारत प्रगती के पत्पर आगे बढ़ रहा है मुझे विश्वाथ है कि उनके सिध्धान और उनका अशिर्वाथ ऐसे ही भारत भूमी को प्रेणा देता रहेगे हैं साथियों पिछले दस वरसों में भारत ने जो गत्ती हासिल की है बड़े लक्षों को प्राप्त करने का जो होसला पाया है यह भुद्पुर वह है साथियों और इसले ने कि मैं कह रहा हूँ दुनिया गाजे बाजे के साथ बोल रही है भारत ने आज हर शेत्र में जो उंचाई हासिल की है उतने हर बेश्पासी को एक बड़े संकल्प के साथ जोड दिया है और यह संकल्प है विख्षिद भारत का अब देश न छोटे सपने देख सकता है और देश न अब छोटे संकल्प ले सकता है सपने भी विराथ होंगे संकल्प भी विराथ होंगे और यह हमारा सपना भी है हम सब का संकल्प भी है कि हमें भारत को विख्षिद बनाना और इसमें अगले पांच वर्षों की बहुत बड़ी भूमिका होने जा रही है अगले पांच साल में भारत को पहले से भी कई गुना तेजी से काम करना है अगले पांच साल में हमें विख्षिद भारत की तरफ एक लंबी छलांग लगानी है लेकिन भाई और बहनों सारे लक्षों की प्राप्ति के लिए पहली शर्त है सरकार में भाजपा की जोड़दार वापस ही आज विपश के नेता भी एंडिये सरकार चार सो पार के नारे लगा रहे है और एंडिये को चार सो पार कराने के लिए भाजपा को 370 का माल्स्टोन पार करना ही होगा